I welcome you all to Awakening Classes. आज का हमारा लेक्चर LAKES of india पे है। इस लेक्चर में जितने भी हमने MCQs कवर किए हैं ना, और उनकी ऑप्शंस की एक्सप्लेनेशन और क्विक डाइजेस्ट के बाद आप किसी भी एग्जाम को फेस करने के लिए तैयार हो जाओगे, क्योंकि ये सारे जो टॉपिक्स हैं ना, हमने प्रीवियस ईयर पेपर्स कंसर्न करके, चाहे वो यूपीएससी का एग्जाम हो, चाहे वो cds हो, AFCAT हो, तो सेंटर के एग्जाम्स को भी ध्यान में रखकर ही हमने इसको प्रिपेयर करा है। ठीक है, you can completely rely on it. तो LAKES of india में समझने से पहले हमें lakes के बारे में पता होना चाहिए। तो ज्योग्राफिकल इन डेप्थ हम नहीं जाएंगे, सिंपल लैंग्वेज में समझे लेक क्या होती है। कोई वाटर बॉडी, कोई वाटर बॉडी जो कंप्लीटली सराउंड हो, हर तरफ से उसको सराउंड करे लैंड, मतलब वाटर बॉडी की चारों तरफ आगे पीछे लैंड हो, ऐसी वाटर बॉडी को हम लेक कहते हैं। अब ये वाटर बॉडी सॉल्ट वाटर भी हो सकता है, फ्रेश वाटर भी हो सकता है, इससे कोई मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि वो हर तरफ से लैंड से कवर होनी चाहिए। ठीक है, अब अभी आपकी मैं एक दिमाग में एक कंफ्यूजन दूर करता हूँ। देखो, अग-, अगर आपको पूछा जाए वर्ल्ड का लार्जेस्ट लेक कौन सा है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा लेक कौन सा है, तो उसका आंसर है कैस्पियन सी। ठीक है, क्या आंसर है? कैस्पियन सी। अब आप बोलोगे सर ये तो सी है, तो ये लेक कैसे हो गया? देखो कैस्पियन सी के सिर्फ नाम में सी आता है, बट ये एक लेक है। क्यों लेक है? क्योंकि अगर आप कैस्पियन सी को वर्ल्ड मैप में देखोगे, कैस्पियन सी हर तरफ से लैंड से सराउंडेड है, तो कैस्पियन सी वर्ल्ड का लार्जेस्ट लेक है। ठीक है, तो ये मैं आपको लेक की डेफिनेशन इस एग्जांपल्स के थ्रू समझा रहा था। अब हम चलते हैं इंडिया की lakes के क्वेश्चंस पे। पहला question, which is the highest lake in India? India में कौन सा ऐसा लेक है जो सबसे हाइट पे है? ठीक है, highest lake इंडिया का कौन सा है? क्या वो सांबर लेक है, क्या वो धेबर लेक है, क्या वो शोलामू लेक है, सोलामू या शोलामू इसको पढ़ते हैं, क्या वो गुरु डोंगमर लेक है? इसका आंसर है शोलामू लेक। ठीक है, शोलामू लेक सिक्किम में है और ये इंडिया की highest lake मानी जाती है। ठीक है, और इंडिया की सेकंड highest lake भी मैंने यहीं पे इंक्लूड कर दिया, गुरु डोंगमर लेक, ये भी सिक्किम में है। अगर आपको पेपर में क्वेश्चन आता है which is the highest lake in India, तो आप क्या मार्क करोगे? शोलामू लेक, ये सिक्किम में है। ठीक है, अब नेक्स्ट, ये जो दो ऑप्शंस और मैंने डाले, मैं इनको भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो, जिस सांबर लेक और धेबर लेक, ये दोनों lakes जो हैं राजस्थान की हैं, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए। ठीक है, अब सांबर लेक की इंपॉर्टेंस ये है कि ये सबसे बड़ी, सबसे बड़ी इनलैंड, इनलैंड मतलब जमीन के अंदर ही है, साल्ट वाटर लेक है इंडिया की। ठीक है, अब क्यों ऐसा बोला जा रहा है इनलैंड? देखो आपको मैं पहले ही बता देता हूँ, इंडिया की सबसे बड़ी अगर साल्ट वाटर लेक की बात की जाए ना, ब्रैकिश वाटर जो लेक जिसे कहते हैं, वो है चिलिका लेक, आपने सुना है उड़ीसा में। ठीक है, बट इनलैंड मतलब जमीन के अंदर ही अगर कोई सबसे इंडिया की साल्टिएस्ट लेक मानी जाती है ना, सबसे बड़ी इनलैंड साल्टिएस्ट लेक मानी जाती है, वो सांबर लेक मानी जाती है। क्योंकि चिलिका लेक जो है ना वो पूरी लैंड के अंदर नहीं है, उसका कुछ एरिया जो है वो ओशन को भी टच करता है, ठीक है। तो इस, इसीलिए आपने ये याद रखना है कि अगर आपको पूछे सबसे बड़ी inland, inland saltiest lake of India कौन सी है, वो सांभर लेक है। और लार्जेस्ट साल्टिएस्ट लेक या लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक वो कौन सी है, तो वो चिलिका है, तो वो हम आगे देखेंगे अभी, ठीक है। अब देबर लेक, देबर लेक भी राजस्थान में है। इस, इस लेक का दूसरा नाम है जयसमंद लेक, ठीक है, जय संबंध लेक। पास लेके ही बैठना क्योंकि आज बहुत इंपॉर्टेंट चीजें मैंने आपको साथ लिखवानी है। देबर लेक का दूसरा नाम है जयसमंद लेक और ये इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक है, सेकंड लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक। अब देखो आर्टिफिशियल लेक क्या होती है बेसिकली, देखो एक लेक होती है जो नेचुरल फॉर्मेशन होती है, नेचुरली बनी, एक लेक आर्टिफिशियल वे में प्रिपेयर होती है। कैसे प्रिपेयर होती है, जैसे मैं एक एग्जांपल आपको देता हूँ। जैसे सपोज करो आपने कोई डैम बनाया है, ठीक है, यहाँ से पानी जा रहा था, जैसे ये पहले एक रिवर थी, जैसे सपोज करो ये एक रिवर थी पूरी, ये रिवर में पानी यहाँ से फ्लोट कर रहा था नीचे, आपने क्या किया, ये एक डैम बना दिया, ठीक है। अब ये जो डैम के पीछे वाला एरिया में ना एक बहुत सारे एरिया में एक पानी इकट्ठा हो जाता है, ये एक तरह की लेक बन जाती है पीछे, this is known as artificial lake. तो जितने भी डैम बने हुए हैं ना उसके पीछे जो LAKES बनती हैं उनको बोलते हैं हम आर्टिफिशियल लेक। और ये जो देबर लेक है ना ये इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक है, तो आपने याद रखना है। और इस लेक का नाम जयसमंद लेक भी है और ये राजस्थान में है। तो फर्स्ट कौन है वो अभी हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो ये पहला हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो। देखो ये सिर्फ एक एमसीक्यू नहीं था, ये अपने आप में ही एक टॉपिक बन जाता है, कितने हमने चीजें यहाँ से कवर करी हैं। Next, Kolleru lake is located between. देखो कोलेरू लेक किस किस के बीच में लेक लोकेटेड है, मतलब ये रिवर्स के नाम है किन के बीच में, क्या वो गोदावरी और कृष्णा के बीच में है, क्या वो कृष्णा कावेरी के बीच में है, क्या वो गोदावरी और कावेरी के बीच में है, या इनमें से कोई भी नहीं है। तो बेसिकली कोलेरू लेक जो है ये गोदावरी और कृष्णा रिवर के बीच में लोकेटेड है, ठीक है। तो अब हम कोलेरू, ये रिवर्स वाला टॉपिक मैं लाऊँगा तो उसमें मैं रिवर्स को आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा। दक्षिण गंगा किसे कहते हैं, कृष्णा की ट्रिब्यूटरीज क्या हैं, इनको हम समझेंगे भी, सबसे ऊपर कौन है नीचे कौन है, ठीक है, ये हम देखेंगे सारा वहीं पर। अभी मैं ये आपको समझा रहा हूँ कि कोलेरू लेक जो है गोदावरी और कृष्णा के बीच में आती है, और ये प्रीवियस ईयर पेपर में पूछा गया क्वेश्चन है इसलिए मैंने लाया। अब हम कोलेरू लेक के बारे में समझते हैं। देखो कोलेरू लेक जो है ना बेसिकली ये आंध्र प्रदेश में पाई जाती है, ये लेक आंध्र प्रदेश में है और ये नेचुरल फ्रेश वाटर, ये तो नेचुरल है ये तो पता ही है, ये फ्रेश वाटर लेक है, ठीक है। कैसी लेक है ये? Fresh water lake.
ठीक है, फ्रेश वाटर लेक वो होता है जिसमें साल्ट कंटेंट बहुत कम होता है। देखो तीन तरह से हम साल्टीएस्ट चीज़ों को देखते हैं। देखो फ्रेश वाटर जिसमें साल्ट कंटेंट बहुत कम है उनको बोलते हैं फ्रेश वाटर। फिर ब्रैकिश बोलते हैं, ब्रैकिश वाटर क्या होता है? ब्रैकिश वाटर होता है जिसमें साल्ट कंटेंट फ्रेश वाटर से ज़्यादा होता है बट ओशन वगैरह से कम होता है। जो मैरीन इकोसिस्टम होता है ना ओशन वगैरह, उससे कम होता है, उनको बोलते हैं ब्रैकिश वाटर। जैसे इंडिया की largest brackish water lake Chilika lake है, ठीक है। तो फ्रेश वाटर अगर आपको कोई पूछे कोलेरू लेक जो है वो कौन सी लेक है, फ्रेश वाटर है या ब्रैकिश वाटर है, तो आपने फ्रेश वाटर पे मार्क करना है और ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, ठीक है। इतना ही आपने याद रखना है। और ये रामसर साइट भी है। Ramsar site basically Ramsar convention के तहत कुछ साइट्स को डिक्लेयर किया जाता है उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, वेटलैंड्स होते हैं बेसिकली। तो ये हम रामसर साइट्स पे मैं एक बहुत जल्दी वीडियो लाऊंगा क्योंकि इंडिया की अब 75 रामसर साइट्स हो गई हैं और मोस्ट रिसेंट ट्वेंटी प्लस साइट्स को ऐड किया गया और उसमें मैं आपको बताऊंगा रामसर साइट्स का पूरा कंसेप्ट क्या होता है, ठीक है। ये बहुत जल्दी इसी हफ्ते में वीडियो भी लाऊंगा। Next, which is the longest lake in India? India की सबसे लंबी लेक कौन सी है? क्या वो वेम्बनाड लेक है, काबर लेक है, पुलिकट लेक है या हुसैन सागर लेक है? इंडिया की सबसे लंबी लेक वेम्बनाड लेक है, ठीक है। वेम्बनाड लेक ये केरला में है और ये इंडिया की सबसे लॉन्गेस्ट, सबसे लंबी जो हमारे पास लेक है वो वेम्बनाड लेक है, ठीक है। नेक्स्ट क्या आता है, काबर लेक के बारे में देखते हैं। देखो बिहार की एक लौती इंपॉर्टेंट लेक है तो आप इसको याद रख सकते हो। काबर लेक कहाँ पर है? बिहार में। पुलिकट लेक, और पुलिकट लेक के बारे में पहले हम समझते हैं अच्छे से। देखो पुलिकट लेक जो है ना वो पहली बात तो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच में है। इसके बीच में आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच में। और ये second largest brackish water lake है। मतलब पहले सबसे बड़ी ब्रैकिश वाटर लेक कौन सी है, सबसे लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर या साल्टी वाटर लेक कौन सी है, वो तो चिलिका है ना। सेकंड नंबर पे पुलिकट आती है, ठीक है। देखो इधर कंफ्यूज नहीं हो जाना, ये जो सांबर लेक थी ना ये इनलैंड है, ये पूरी अंदर है, जमीन के अंदर ही है, ये अंदर नहीं है। पुलिकट और चिलिका अंदर नहीं है। चिलिका जो है वो भी ओशन को टच करती है और पुलिकट भी कहीं ना कहीं टच करती है। तो चिलिका पहली लार्जेस्ट हम मान सकते हैं कि लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक है और पुलिकट सेकंड लार्जेस्ट। और पुलिकट आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में है। देखो पेपर में कंफ्यूजिंग करते हैं कोलेरू और पुलिकट। कोलेरू भी आंध्र प्रदेश में है, पुलिकट भी वहीं आती है। बट ये है कि कोलेरू जो है वो फ्रेश वाटर और पुलिकट जो है वो फ्रेश वाटर नहीं है, वो ब्रैकिश वाटर है। देखो और यहाँ पर ना, यहाँ पर इसरो की लॉन्चिंग साइट भी है, इसरो की लॉन्चिंग साइट भी है, मतलब जहाँ से इसरो अपने रॉकेट्स वगैरह लॉन्च करता है। तो श्री हरिकोटा जगह का नाम है, वहाँ पर एक आइलैंड है छोटा सा श्री हरिकोटा, तो वहाँ से इसरो अपने लॉन्च करता है रॉकेट्स वगैरह। तो ये आप याद रख सकते हो। वो कौन सी लेक है जिसमें छोटा सा आइलैंड है और जहाँ पर इसरो अपना, इसरो का लॉन्चिंग पैड है, तो वो पुलिकट लेक में है, ठीक है, आप ये याद रख सकते हो। अब हुसैन सागर और निज़ाम सागर ये दो lakes हैं तेलंगाना की, ये आपको याद रखनी।
हुसैन सागर और निज़ाम सागर, ये दो तेलंगाना की लेक हैं, आपने याद रखनी। अब आ गया वो क्वेश्चन जो जिसका नाम कब से चल रहा है कि सबसे बड़ी इंडिया की ब्रैकिश वाटर। ब्रैकिश वाटर मैंने आपको समझा लिया, जिसमें साल्ट कंटेंट फ्रेश वाटर से ज़्यादा होता है और ओशन या हम मैरीन इकोसिस्टम जितने भी उनसे कम होता है, उसको बोलते हैं ब्रैकिश वाटर। और लार्जेस्ट इंडिया की ब्रैकिश वाटर लेक जो है वो चिलिका लेक है, ये तो हमने देख लिया, ठीक है। पुलिकट लेक के बारे में भी हमने पढ़ लिया हुआ है, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बीच में है, सेकंड लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर है। और हमने देख लिया इसरो का लॉन्चिंग पैड भी यहाँ पर है श्रीहरिकोटा में, ठीक है। फिर लोनार लेक, लोनार लेक, ये लेक कहाँ पर है? ये लेक देखो महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र की बुल्दाना डिस्ट्रिक्ट में है। इसमें से क्वेश्चन बहुत पूछते हैं। इस लेक की एक क्वालिटी है ना, इसीलिए इसमें से क्वेश्चन पूछते हैं। लोनार लेक एक क्रेटर लेक है, इसको कौन सी लेक बोलते हैं? क्रेटर लेक, ये आपने याद रखना। देखो ये लेक कैसे बनी है, आपको पता है ना, हम जब छोटे होते थे बचपन में, तो अगर हम जब छोटे होते तो हम देखते थे छत से के ऊपर रात के टाइम जाते थे तो तारा, हमें लगता था तारा टूट के नीचे आ रहा है, ठीक है, हम यही सोचते थे, बट हमें बाद में पता चला वो तारा तो था नहीं, वो मीटियोर था, प्लेनेट का एक पार्ट था जो बहुत पहले टूटे थे प्लेनेट, उनका एक पार्ट है, तो जो आता है और जब वो हमारे एटमॉस्फेयर में एंटर करता है तो वो जल जाता है और हमें वो ऐसा दिखता है कि वो तारा टूट के आ रहा है, ठीक है, वो क्या था? मीटियोर, ठीक है। अब यही मीटियोर जब अर्थ में पहुंच जाता है, जमीन में भी पहुंच जाते हैं कुछ मीटियोर, तो वो बन जाते हैं, उनको क्या बोलते हैं? मीटोराइट, ठीक है। और कई बार ये मीटोराइट जब जमीन पे पड़ते हैं ना तो बहुत बड़े-बड़े <clears throat> खड्डे कॉज कर देते हैं, तो बहुत बड़े-बड़े डेप्थ क्रिएट कर देते हैं, और इन डेप्थ में जब पानी भरने हो जाता है तो वो एक लेक की फॉर्म ले लेता है, तो उन्हीं LAKES को बोलते हैं क्रेटर लेक। तो लोनार लेक जो महाराष्ट्र की बुल्दाना डिस्ट्रिक्ट में है वो एक क्रेटर लेक। I hope आपको ये समझ आया। ये पेपर में क्वेश्चन पूछते हैं ऑप्शंस में से which is the crater lake in India, तो ये आपको याद रखना है। Next question is which lake is known as queen of lakes. सभी LAKES की क्वीन किस लेक को कहा जाता है? क्या वो नाल सरोवर लेक है, वेम्बनाड लेक है, लोकतक लेक है या पुष्कर लेक है? तो इनमें से कोई भी आंसर नहीं है, मैंने वो डाला ही नहीं यहाँ पर। बेसिकली क्वीन ऑफ लेक बोला जाता है शस्तामकोटा लेक को, ठीक है, शस्तामकोटा लेक ये केरला की एक लेक है और इसी को बोला जाता है क्वीन ऑफ LAKES, ठीक है। अब हम इनके बारे में देख लेते हैं। नाल सरोवर लेक ये गुजरात की है, आपको याद रखना है, गुजरात की। और आप ऐसे भी याद रख सकते हो सरदार सरोवर डैम भी वहीं पर है, तो नाल सरोवर लेक भी आप वहां पर याद रख सकते हो, गुजरात की एक लेक है, ठीक है। वेम्बनाड लेक मैंने आपको बता दिया केरला की है, लॉन्गेस्ट लेक है, तो ये आपको याद ही है। लोकतक लेक इंपॉर्टेंट लेक है, लोकतक लेक कहाँ पर है? नॉर्थ ईस्ट की एक सबसे बड़ी लेक है और इंपॉर्टेंट है। लोकतक लेक है मणिपुर में। ध्यान से सुनना लोकतक लेक के बारे में, ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक है। लोकतक लेक जो है वो मणिपुर में है और इसमें ना क्या है बेसिकली इस लेक के ऊपर ना फुमडीज हैं, मतलब ये बड़े बड़े ऐसे पैचेस हैं, बहुत बड़े बड़े ऐसे पैचेस में ऐसे आइलैंड टाइप आप कह सकते हो, तो वो हैं, ठीक है। और इन्हीं आइलैंड के ऊपर इतने बड़े बड़े ये ऐसे लेक है ऊपर इतने बड़े बड़े आइलैंड है ना कि समझ ले इन इन आइलैंड के ऊपर एक पार्क भी है। तो कौन सा पार्क है? Keibul Lamjao, Keibul Lamjao national park, ठीक है। ये एक नेशनल पार्क है और ये लोकतक लेक पे है, ठीक है। उनमें जो फुमडीज हैं बड़े बड़े ऐसे मतलब पैचेस हैं, उन पैचेस में ऊपर एक हम बोल सकते हैं कि एक नेशनल पार्क है, that is known as Keibul Lamjao national park. तो लोकतक लेक कहाँ की लेक है? मणिपुर की, और इसमें केबुल लामजाओ नेशनल पार्क भी है यहाँ पर, तो आप ये भी याद रख सकते हैं, ठीक है। Next is Pushkar lake. Pushkar lake कहाँ की लेक है? पुष्कर लेक राजस्थान, ये आपको याद रख सकते हैं। और पुष्कर ये राजस्थान में फेमस जगह है पुष्कर, यहाँ पर आई थिंक ब्रह्मा जी का टेंपल एक ही है जो वो यहीं पर है शायद, तो ये आप चेक कर लेना। और पुष्कर लेक बेसिकली राजस्थान में है, तो आपने ये याद रखना है, ठीक है। अब which is the largest man made lake of India, जिसको मैन मेड आर्टिफिशियल लेक बोलते हैं, उन सबसे बड़ा इंडिया का मैन मेड लेक कौन सा? और पहली बात मैंने ये सारे मैन मेड लेक ही डाले हैं ऑप्शन में और इन सबको मैं समझाऊंगा, लेकिन इन सब में सबसे बड़ा इंडिया का कौन सा है? That is Govind Ballabh Pant Sagar dam, India का सबसे बड़ा मैन मेड लेक है और इसका नाम रिहांद डैम भी है। क्या नाम है इसका? रिहांद डैम। क्यों? क्योंकि ये रिहांद रिवर में है, ठीक है। अब रिहांद रिवर जो है वो आपने नाम इतना सुना नहीं होगा, तो रिहांद रिवर ट्रिब्यूटरी है, ट्रिब्यूटरी होती है जो किसी मेन रिवर में पानी डालती है, ठीक है। तो ये किसकी ट्रिब्यूटरी है? सन रिवर की, सन रिवर की ट्रिब्यूटरी है। अब सन भी अगर आपको नहीं पता तो मैं ये भी बता देता हूँ सन किसकी ट्रिब्यूटरी है, तो सन इन टर्न गंगा की ट्रिब्यूटरी, ठीक है। तो जो गोविंद वल्लभ पंत सागर डैम, जिसको रिहांद डैम भी कहते हैं, ये इंडिया का लार्जेस्ट मैन मेड लेक है और ये रिहांद रिवर में। तो आपको मैंने बता दिया है ये मैन मेड लेक कैसे बनते हैं। जैसे ये डैम बना, ये पानी आ रहा था, डैम बना, तो ये पीछे जो पानी कलेक्ट हुआ ये एक लेक की फॉर्म ले लेता है, ठीक है। तो ये आर्टिफिशियल लेक बने। तो गोविंद वल्लभ पंत सागर डैम को रिहांद डैम कहते हैं, ये रिहांद रिवर में है और ये सन की ट्रिब्यूटरी है, सन इन टर्म्स गंगा की ट्रिब्यूटरी है। और ये किसके बीच में है? ये यूपी और एमपी के बीच में है। ऑप्शन में यूपी एमपी में जो भी हुआ मार्क कर देना, ठीक है, यूपी एमपी के। अब जो ऑप्शन में है उनके बारे में हम पढ़ लेते हैं। देखो राणा प्रताप सागर डैम और गांधी सागर डैम, इन दोनों के बारे में देखो, ये दोनों चंबल में है, चंबल रिवर में।
ठीक है। अब चंबल रिवर क्या है? चंबल, सिंध, बेतवा, ये सारी रिवर यमुना के ट्रिब्यूटरीज हैं और यमुना इन टर्म्स गंगा की ट्रिब्यूटरीज है। जब रिवर सिस्टम पढ़ाऊंगा तो मैप के थ्रू सब क्लियर करूंगा। तो देखो ये जो चंबल रिवर है, ये चंबल रिवर मध्य प्रदेश से आती है, ठीक है, राजस्थान में भी जाती है। जब ये मध्य प्रदेश में होती है तो इसमें जो डैम बनता है ना एक, that is known as Gandhi Sagar dam, ठीक है। और यही जब राजस्थान में आती है तो इसी पे एक डैम है राणा प्रताप सागर डैम। तो ये तो आप याद रख सकते हो ना आराम से। राणा प्रताप कहाँ थे? थे? राजस्थान के थे, जिन्होंने वॉर लड़ी थी। और गांधी सागर डैम कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में, और वो भी चंबल रिवर, ठीक है। अब बच गया गोविंद सागर डैम। देखो आपने सुना होगा हिमाचल प्रदेश में सतलुज रिवर के ऊपर एक प्रोजेक्ट है, that is Bhakra Nangal hydel power project, ठीक है। आप मुझे बता सकते हो भाखड़ा नंगल, मुझे कमेंट बॉक्स में बताना भाखड़ा नंगल जो हाइडल पावर प्रोजेक्ट है वो क्या है, उसकी एक क्वालिटी है, वो इंडिया का क्या लार्जेस्ट है, ठीक है, हाईएस्ट है, लॉन्गेस्ट है, कुछ ऐसा है हाइडल पावर प्रोजेक्ट, तो आप मुझे बता सकते हो, ठीक है। तो भाखड़ा नंगल हाइडल पावर प्रोजेक्ट जो है सतलुज रिवर में, उसके पीछे जो डैम बनता है that is Govind Sagar dam, ये हिमाचल प्रदेश में है। ये बेसिकली गोविंद नाम गुरु गोविंद सिंह जी के नाम पे पड़ा है, जो टेंथ गुरु थे उनको डिवोट करने के लिए सिखिज्म के, तो इसको आप याद रख सकते हो, ये हिमाचल प्रदेश, ठीक है। देखो मैंने आपको हर तरह से समझाने की कोशिश करी, कोई किसी चीज़ के साथ रिलेट करके, ताकि आप इन चीज़ों को याद करो। और ये ये सारा कुछ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एक एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन आता है और lakes में क्वेश्चन तो आता ही है। अब क्विक डाइजेस्ट में जो भी बचा हुआ है वो हम सभी कवर कर लेंगे। ये तो मैं आपको बता ही चुका हूँ, largest inland salt water lake कौन सी है? सांबर लेक, इनलैंड मतलब विद इन लैंड टेरिटरी, ठीक है। लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक, सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक कौन सी है? वुल्लर लेक, आपको पता है बांडीपुरा में वुल्लर लेक जो है वो सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है जे एंड के में। और ये एक ऑक्सबो लेक है, ये भी पेपर में क्वेश्चन पूछ, ऑक्सबो लेक। अब question arises what is oxbow lake. Oxbow lake क्या होती है? देखो जैसे कोई ये रिवर आ रही है ना, ये रिवर आ रही है, इसका ये कोर्स है जाने का, ठीक है, ये इसका कोर्स है, यहाँ से ये ऐसे जाती है, बट ये क्या करती है अपनी थोड़े दिनों बाद क्या करती है अपनी डायरेक्शन को चेंज कर देती है। अब ये यहाँ से चलेगी, ठीक है, यहाँ से चलेगी, ये डायरेक्शन चेंज होगी। अब ये जो पोर्शन था, ये वाला पोर्शन, ये पोर्शन, ये वाला साइड वाला पोर्शन, ये जो पोर्शन यहाँ पर मैंने बनाया था, ये पोर्शन तो कट हो गया क्योंकि रिवर तो अब यहाँ से चलेगी। अब ये जो पोर्शन कट हो गया, ये कट पोर्शन एक लेक बन जाता है। इसमें जब पानी इकट्ठा होता है, क्योंकि ये पहले रिवर थी तो इसमें पूरा रास्ता बना हुआ था, अब ये कट होने के बाद ये पानी यहाँ पर जो इकट्ठा हो गया, ये एक लेक बन जाता है। This is known as oxbow lake. मतलब एक रिवर से, रिवर जब अपना रास्ता चेंज करती है तो काट के एक लेक जो बन जाता है इस तरह का, उसको बोलते हैं ऑक्सबो लेक। और वुलर लेक एक ऑक्सबो लेक है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट is Vembanad lake, मैंने आपको बता दिया है वेम्बनाड लेक इंडिया की लॉन्गेस्ट लेक है, केरला में ये है। इसका दूसरा नाम भी देख लो, पुन्नामाडा लेक, और यहाँ पर नेहरू ट्रॉफी भी होती है। बेसिकली ये एक बोट रेसिंग यहाँ पर इवेंट होता है और इसलिए ये वेम्बनाड लेक है। बोट रेसिंग इसलिए होती है क्योंकि यहाँ पर केयाल्स पाए जाते हैं। केयाल्स क्या है? बेसिकली बैक वाटर। देखो क्या होता है कि कई बार ना रिवर से पानी, सॉरी कोई एक रिवर जैसे सपोज करो ओशन में मिल गया, ओशन से बैक पानी अगर अंदर आ जाता है किसी लैंड एरिया में, उसको बोलते हैं बैक वाटर, और वहाँ पर उनको केयाल्स बोलते हैं साउथ में। और इनमें क्या होती है, इनमें नेहरू ट्रॉफी मतलब बोटिंग रेस होती है। तो आपको पेपर में क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि नेहरू ट्रॉफी किस ले के साथ एसोसिएटेड है, तो वेम्बनाड लेक, एक बोटिंग रेस इवेंट होता है, ठीक है। मानसबल लेक इंडिया की डीपेस्ट लेक है, ये कहाँ पर है? Ganderbal district of Ganderbal district of. और इंडिया की सबसे छोटी लेक कौन सी है? Smallest lake in India Kerala में है, पूकोडे लेक इसका नाम है, पूकोडे लेक, ठीक है। ये स्मॉलेस्ट लेक है इंडिया की, केरला में है। फिर लोकतक लेक के बारे में आपको बता चुका हूं मैं पहले ही, लोकतक लेक मणिपुर में है, ठीक है। ये एक फ्रेश वाटर लेक है, ये फैक्ट भी आप याद रखना, ये एक फ्रेश वाटर लेक है। और इसमें फ्लोटिंग नेशनल पार्क है जिसका क्या नाम है? केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। और सांगाई डियर यहाँ पे पाए जाते हैं। सांगाई डियर बेसिकली ये स्टेट एनिमल भी है मणिपुर का, तो आप याद रख सकते हो, ठीक है, लोकतक लेक के बारे में। उसके बाद उत्तराखंड की लेक है रूपकुंड लेक, इसको स्केल्टन लेक भी कहते हैं। ये पेपर में क्वेश्चन पूछते हैं, which lake is also known as skeleton lake, तो वो कौन सी लेक है? रूपकुंड लेक, ठीक है। अब उत्तराखंड की कुछ आप lakes के नाम याद रख सकते हो, ये आपको पता भी होगा, भीमताल लेक, तल वाली ना काफी उत्तराखंड में ही आती है, भीमताल लेक। फिर नैनीताल है, ये तो सबने सुना होगा नैनीताल, ये तो एक स्टोरी भी थी हमारी अर्ली क्लासेस में। फिर रक्षस्थल, रक्षस्थल, ये सारी कहाँ आ जाती हैं? उत्तराखंड में। लेकिन अगर आपको पेपर में रामगढ़ तल आई है तो रामगढ़ तल उत्तराखंड में नहीं है, तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ये बताना रामगढ़ लेक जो है वो किस स्टेट में है, ठीक है। रूपकुंड लेक एक स्केल्टन लेक है, तो ये कहाँ पर है? उत्तराखंड में। और मैंने उत्तराखंड की आपको कुछ lakes बता दी, भीमताल, नैनीताल, रक्षस्थल, तल वाली मतलब उत्तराखंड है, बट रामगढ़ तल उत्तराखंड में नहीं है, वो आप मुझे बताओगे ये कहाँ पर है, ठीक है। केरला की भी मैंने इंपॉर्टेंट lakes लिख दी हैं, वेम्बनाड लेक, शास्तामकोट्टा, इनके बारे में हम पढ़ ही चुके हैं। अष्टमुदी, परियर, वहाँ पर रिवर है तो परियर नाम की लेक भी है केरला की, परियर रिवर भी है वहाँ पर, ठीक है। वुलर लेक ऑक्सबो लेक है, ये मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, जे एंड के में है, बांडीपुर डिस्ट्रिक्ट में। डल लेक की अगर हम बात करें, डल लेक श्रीनगर की फेमस, इसको बोलते हैं jewel in crown of Kashmir, ठीक है। ये देखो, ये jewel in crown of Kashmir आया ना, ऐसे में आपको एक क्वेश्चन पूछता हूँ, चलो मैं ही आंसर दे दूंगा। ज्वेल ऑफ साइबेरिया किसे कहते हैं?
साइबेरिया, साइबेरिया रशिया वाला पोर्शन है, तो किसको बोलते हैं ज्वेल ऑफ साइबेरिया? मतलब ज्वेल मतलब होता है मोती, ठीक है। तो मोती इन क्राउन ऑफ कश्मीर में मोती डल लेक को बोलते हैं। इसी तक जो मोती है साइबेरिया का, साइबेरिया कोल्ड रीजन है रशिया का, उस किसको बोलते हैं, ठीक है। इसका आंसर मुझे दे देना। वैसे इसका आंसर लेक बैकाल है, ठीक है। लेक बैकाल की एक क्वालिटी है, वो आप मुझे बताना क्या है लेक बैकाल की क्वालिटी। और मैं आपको जब वर्ल्ड की lakes लाऊंगा उस पर टॉपिक लाऊंगा, अगर आप मुझे डिमांड करोगे तो मैं लाऊंगा वो टॉपिक, उसमें मैं कवर कर दूंगा ये सारी चीज़ें कि वर्ल्ड की lakes क्या इंपॉर्टेंट, lakes highest lake कौन सी है वर्ल्ड की, लॉन्गेस्ट कौन सी है, किस लेक की क्या इंपॉर्टेंस है, लार्जेस्ट तो मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। नेक्स्ट उकाई डैम, युकाई डैम या उकाई डैम कहते हैं, ये कौन सी रिवर में है? तापी रिवर में है। और कौन सी स्टेट में है? गुजरात में, ठीक है। नेक्स्ट तमिलनाडु के एक लेक इंपॉर्टेंट है कि इस रीजन की वजह से इंपॉर्टेंट है कि ये लेक चेन्नई सिटी को वाटर की सप्लाई करती है, तमिलनाडु की कैपिटल जो है चेन्नई, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसका नाम है चेम्बारमकम लेक, चेम्बारमकम लेक इसका नाम है, ठीक है। लोकतक लेक वापस आ गया, चलो लोकतक लेक बहुत बार आ चुका है, कुछ और ही एडिशनल फैक्ट होगा। लोकतक लेक, हाँ इसके फैक्ट ये है, लोकतक लेक मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड में है वेटलैंड कंजर्वेशन के along with Keoladeo national park. Keoladeo national park Rajasthan में है, बेसिकली यहाँ पर बर्ड्स वगैरह की प्रोटेक्शन के नेशनल पार्क है ये। ये और लोकतक लेक इनको मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड में रखा गया है वेटलैंड कंजर्वेशन। देखो रामसर साइट्स होती है ना, ठीक है, ये बेसिकली वेटलैंड कंजर्वेशन के लिए होते हैं। वेटलैंड क्या होते हैं, उनकी कंजर्वेशन रामसर साइट ये मैं लाऊंगा। कुछ रामसर साइट्स होती है ना, उनके अंडर भी एक रिकॉर्ड बनाया गया, मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड। मॉन्ट्रिक्स एक जगह का नाम था जहां पर ये डिसाइड किया गया। मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड में क्या किया जाता है कि रामसर साइट्स के अंदर कुछ ऐसी साइट हैं जिनको एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन दी जानी चाहिए, उनको बोलते हैं हम मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड, उनको मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड में लिखा जाता है। मतलब जिनको एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए within Ramsar sites. Ramsar sites में तो प्रोटेक्शन देते ही हैं, उसके अंदर भी किसको प्रायोरिटी में ज्यादा प्रोटेक्शन दिए जानी चाहिए उसको मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड में वो नोट हो। तो इंडिया की दो जगहें हैं, एक लोकतक वेटलैंड है उसको रखा गया है नाम उसका, और दूसरा क्योलाडियो नेशनल पार्क जो कि राजस्थान। तो this is all about lakes of India. तो इससे बाहर क्वेश्चन फ्रेम होना मुश्किल है, बट ये चीज़ें तैयार करनी आपको धीरे धीरे करनी पड़ेंगी। देखो मैं ट्रिक्स भी ला सकता था, लेकिन ट्रिक्स तैयार करने का क्या फ़ायदा है अगर आपको ट्रिक्स याद करनी पड़ेंगी पहले, ठीक है, फिर कई बार ट्रिक्स भूल जाते हैं। अगर आप इनको समझ के याद करोगे और विजुअलाइज करोगे चीज़ों को तो ये आराम से तैयार हो जाएगा। देखो ट्रिक्स तैयार करने का ये बेनिफिट होता है जो बहुत डिफिकल्ट चीज़ें हैं, और ये इतनी डिफिकल्ट है नहीं है, इनको समझ के आप एरिया वाइज याद कर सकते हो कौन सी कहाँ पर है, ठीक है।
तो this is all about lakes of India. अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल में पॉलिटी की सीरीज़ भी चल रही है, हिस्ट्री की भी चल रही है, ठीक है, और भी कॉम्पिटिटिव रिलेटेड हम पढ़ाते हैं। एक बार हमारी प्लेलिस्ट को चेक करें और अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो आप इसको शेयर करें to those who are preparing for the same, because हमारा नया इनिशिएटिव है, तो इफ़ यू लाइक इट तो आप हमारे साथ अपने व्यूज़ शेयर कर सकते हैं। तो और एक और इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, हमारा टेलीग्राम ग्रुप है जिसमें डेली क्विज होता है रात को आठ बजे, और जो भी हम पढ़ाते हैं उसकी पीडीएफ वहाँ शेयर करते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप ज्वाइन कर सकते हो। Thank you so much.